हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे और सभी बच्चे ट्रिपल सी एग्जाम की तैयारी भी बहुत अच्छे से कर रहे होंगे। आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं उन बच्चों की जो कि ट्रिपल सी एग्जाम में फर्स्ट अटेम्प्ट में पास नहीं हो पाए किसी कारण से, या फिर जिनको लगता है कि उनकी तैयारी अच्छी नहीं हो पाई है और उनका एग्जाम जुलाई मंथ में होने वाला है। तो आपको क्या करना है, कैसे पढ़ना है ताकि आप एक बेहतर ग्रेड में अपने एग्जाम को पास कर पाएँ। तो आपसे हमारा सबसे पहला सवाल ये है कि क्या अभी तक आपने अपने सिलेबस को जाना है? क्या आपने सिलेबस को डाउनलोड किया है, समझा है कि आपका ट्रिपल सी का सिलेबस क्या है? अगर अभी तक आपने अपना सिलेबस ही नहीं समझा है तो मुझे नहीं लगता है कि आप अपनी तैयारी को अच्छे से कर पा रहे हैं, क्योंकि किसी भी एग्जाम की तैयारी करने से पहले हमें ये पता होना चाहिए कि उस एग्जाम में हमसे पूछा क्या जाएगा। और अगर आप हमारे चैनल पर जाएंगे तो वहां पर हमने कई ऐसे वीडियो बनाए हैं जहां पर सिलेबस की बात की है कि आपके ट्रिपल सी का सिलेबस क्या है, क्योंकि जब आपको सिलेबस पता होगा तभी आप आगे बढ़ पाएंगे और तभी आप उस सिलेबस के अकॉर्डिंग अपनी तैयारी कर पाएंगे। ठीक है, तो नंबर एक, अगर आपने अभी तक सिलेबस के बारे में नहीं जाना है तो ट्रिपल सी का सिलेबस क्या है इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जहां से आप देख सकते हैं, या फिर आपको हमारी website w w w dot triple C by first dot com पर विजिट करना है और वहां पर भी आपको सिलेबस मिल जाएगा, या फिर हम एक डायरेक्ट लिंक प्रोवाइड करा देंगे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जहां पर क्लिक करके भी आप ट्रिपल सी का सिलेबस डाउनलोड कर सकते हैं। तो सबसे पहला काम आपको यही करना है कि हमें आज अपना सिलेबस डाउनलोड करना है, अगर अभी तक आपने सिलेबस के बारे में नहीं जाना है। ठीक है, अब बात करते हैं कि आपको तैयारी कैसे करनी है, क्योंकि दिन बहुत ज़्यादा शेष नहीं बचे हैं और अगर अभी तक आपने कुछ भी नहीं पढ़ा है तो फिर आपको काफ़ी ज़्यादा मेहनत करने की आवश्यकता है। तो सबसे पहले हमें तैयारी कैसे करनी है इसके लिए आपको बता दें तो सबसे इंपॉर्टेंट है आपको हमारे चैनल पर जाना है और वहां पर चैप्टर वाइज जो हमने टेस्ट सीरीज कराए हैं उनको फॉलो करना है। सबसे पहला काम आपको ये करना है। इससे फ़ायदा क्या मिलेगा, क्योंकि समय बहुत ज़्यादा नहीं है तो ऐसे में कम समय में आपको यहाँ पर जो आपके टोटल नाइन चैप्टर हैं तो वन से लेकर नाइन चैप्टर तक के सारे क्लास आपको मिल जाएंगे और प्रत्येक चैप्टर से हमने दो दो क्लास कराए हैं। तो सबसे पहला काम आपको यही करना है कि चैप्टर वाइज जितने भी क्लास हैं उनको फिनिश करना है। ठीक है, इसके बाद में आपको क्या करना है, सेकेंड नंबर पर आपको ट्रिपल सी प्रीवियस पेपर नाम से हमने एक प्लेलिस्ट बनाई है जहां पर पिछले एग्जाम्स में पूछे गए क्वेश्चन को रखा है, क्योंकि बहुत सारे बच्चे जब एग्जाम होते हैं तो हमारे पास प्रश्न भेजते हैं, अब उन प्रश्नों को हम अपनी क्लास में डिस्कस करते हैं, तो वो प्लेलिस्ट आपको अच्छे से पढ़ लेनी है, जिससे आपको एक आइडिया मिल जाएगा कि आपके एग्जाम में कैसे कैसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। ठीक है, ये तो आपको कार्य करने हैं। अब इसके अलावा जो थर्ड पॉइंट ये है कि जैसे आपको पता है ट्रिपल सी एग्जाम में लिब्रे ऑफिस नाम का एक सॉफ्टवेयर है, जैसे आपने एम एस ऑफिस का नाम सुना होगा वैसे ही लिब्रे ऑफिस है। तो लिब्रे ऑफिस से बहुत सारे क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं, लिब्रे ऑफिस राइटर, इम्प्रेस और कैल्क से।
तो ये आपको कवर करने हैं और इसके लिए भी आपको हमारे चैनल पर एक प्लेलिस्ट मिल जाएगी जहां से आपको ये सारे कंप्लीट करने हैं। देखो, आपको पढ़ना तो पड़ेगा, चाहे आपके पास समय कम हो या ज़्यादा हो। अगर समय कम है तो आपको ज़्यादा पढ़ना पड़ेगा, समय ज़्यादा है तो आप धीरे धीरे तैयारी कर सकते हैं, लेकिन आपको तैयारी करनी पड़ेगी। जब तक आपने विधिवत तैयारी नहीं की होगी तब तक आप अपने एग्जाम को एक बेहतर ग्रेड में कैसे पास कर सकते हैं, ठीक है। और इसके अलावा अगर आप ये अच्छे से नहीं पढ़ सकते हैं या इतना टाइम आपके पास नहीं है जो ये सारी क्लास आप कर पाएँ, तो सबसे बेस्ट ऑप्शन आपके पास है कि आप हमारा ई बुक डाउनलोड कर सकते हैं। और इस ई बुक के अंदर जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, ये दोनों ई बुक हमने एक में मिला दी है, एक कम्बो पैक बना दिया है जिसे आप नाइन्टी नाइन रुपीज़ में ले सकते हैं। इसका प्राइस है नाइन्टी नाइन रुपीज़, लेकिन अभी यहाँ पर आपको तीस परसेंट का और एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा जो कि सात जुलाई तक होगा, ठीक है। सात जुलाई दो हज़ार इक्कीस तक रात ग्यारह बजे तक मान्य होगा। तो अगर आपको आवश्यकता है इस ई बुक को आप ले सकते हैं, लेकिन क्या है, आपको अच्छे से पढ़ना पड़ेगा इस ई बुक को लेने के बाद। ऐसा नहीं कि आपने ई बुक डाउनलोड कर ली और आपने थोड़े बहुत क्वेश्चन पढ़े और बस हो गया, तो ऐसे काम नहीं चलेगा। यहाँ पर भी आपको तैयारी करनी पड़ेगी। यहाँ पर लगभग दो हज़ार से भी ज़्यादा क्वेश्चन हमने शामिल किए हैं और ये वो क्वेश्चन हैं जो कि ट्रिपल ट्रिपल सी एग्जाम में हर बार पूछे ही जाते हैं। तो अगर आपने यहाँ से अच्छे से क्वेश्चन तैयार कर लिए, एक बार सभी पर नज़र डाल ली, ठीक है, तो मुझे लगता है कि आप पहली बार में ही अपने एग्जाम को एक बेहतर ग्रेड में क्वालिफाई कर पाएंगे। बट आपने ये सारी चीज़ें तैयार की हो, ऐसा नहीं आपने बस दो एक दिन पढ़ा, पीडीएफ डाउनलोड कर ली, उसको थोड़ा बहुत देखा और बस हो गया, तो ऐसे काम नहीं चलता है। आपको विधिवत तैयारी करनी पड़ेगी, चाहे आप किसी भी एग्जाम की तैयारी करें, ठीक है। तो अभी आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं, यहाँ पर तीस परसेंट एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा। आपको डिस्काउंट कैसे लेना है, तो इसके लिए आपको ट्रिपल सी वाईफाई स्टडी एक डिस्काउंट कोड इस्तेमाल करना है। आपको एक ऑप्शन मिलेगा hi I have a discount code, I have a discount code पर आप जैसे क्लिक करते हैं तो वहां पर आपको ये कोड डाल देना है और अप्लाई करना है, आपको डिस्काउंट मिल जाएगा, ठीक है। तो नाइन्टी नाइन रुपीज़ से ये कम होकर के तीस परसेंट का यहाँ पर डिस्काउंट आपको मिल जाएगा। और इस ई बुक के अंदर आपको सभी जो शॉर्टकट की है, जैसे लिब्रे ऑफिस राइटर की बात करें, कैल्क की बात करें या इम्प्रेस की बात करें, क्योंकि एग्जाम में बहुत सारी शॉर्टकट की भी आती हैं, तो यहाँ पर सभी शॉर्टकट की आपको मिल जाएंगी। इसके अलावा आपने देखा होगा जो एग्जाम होता है उसमें यूनिक्स और लिनक्स की कमांड भी आती हैं, वेब ब्राउजर की शॉर्टकट की भी आती हैं, फाउंडर्स नेम भी आते हैं। यानी कि आप कह सकते हैं दोनों ई बुक के अंदर आपको ट्रिपल सी का कंप्लीट स्टडी मटेरियल मिल जाएगा, जो कि आसानी से आप पढ़ सकते हैं और अपना तैयार कर सकते हैं। तो हम आपको यही रिकमेंड करेंगे कि जो जो चीज़ें हमने अभी इस वीडियो में आपको समझाई हैं, ऐसे अगर आप पढ़ाई करते हैं जो शेष दिन बचे हैं, तो आप निश्चित रूप से इन कम दिनों में ही अपनी एग्जाम की तैयारी को और अधिक मजबूत बना सकते हैं। और जैसा कि हमारा जो क्लास है वो डेली आठ तीस पी एम पर मिलता है, तो आठ तीस पी एम पर आपको रेगुलर क्लास करते रहना है। जितने ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे, जितने ज़्यादा क्लास करेंगे, उतना ज़्यादा चीज़ें आपको समझ में आएंगी, ठीक है।
इसके अलावा सबसे इंपॉर्टेंट है वो ये है कि आपको टेस्ट सीरीज करने हैं। वो कैसे करने हैं उसके लिए आपको हमारी वेबसाइट पर जाना है W W W dot triple C wifi study, और इसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, जहां पर क्लिक करके आप अपने मॉक टेस्ट कर सकते हैं, जिससे आपको एक पता चलेगा, अपने आप को आप जांच सकते हैं कि आपने तैयारी कैसे की है और आपका स्कोर कैसा हो रहा है। वहाँ पर आपको मॉडल पेपर भी मिल जाएंगे, मतलब सौ क्वेश्चन वाले भी मिल जाएंगे जिसमें सौ क्वेश्चन होंगे, नब्बे मिनट का समय होगा। तो ये टेस्ट आप दे सकते हैं, यानी कि आप डेमो एग्जाम दे सकते हैं। एग्जाम होने से पहले आप पता कर सकते हैं कि आपका रिजल्ट कैसा है और इससे आप और बेटर तैयारी कर सकते हैं। जब ये टेस्ट आप करेंगे उसके बाद में सबमिट करेंगे, उसके बाद में व्यू रिजल्ट करने पर आपके जो क्वेश्चन होंगे उनके आंसर भी आपको दिख जाएंगे और जैसे आप अपनी कॉपी पर लिख सकते हैं जो आपने गलत किया है उसका सही जवाब भी वहां पर आपको पता चल जाएगा, जिसे आप अपनी कॉपी पर नोट कर सकते हैं और तैयार कर सकते हैं। ठीक है, इसके अलावा अगर आपका कोई भी सवाल है, ठीक है, तो आप हमारे WhatsApp number nine four five double two double nine four three six पर कॉल कर सकते हैं या फिर हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं। अगर आपको कॉल करना है तो दस बजे से साढ़े दस बजे के बीच में आप कॉल कर सकते हैं। ठीक है, दस से साढ़े दस बजे के बीच में रात में आप कॉल कर सकते हैं, क्योंकि इससे पहले हमें समय नहीं मिलेगा आपकी कॉल को पिक करने के लिए। तो या तो आप व्हाट्सअप कर सकते हैं किसी भी समय, जब भी हमें समय मिलेगा हम आपको रिप्लाई करेंगे, या फिर आप दस से साढ़े दस के बीच में हमें कॉल भी कर सकते हैं। ठीक है, तो I hope आपको ये समझ में आ गया होगा और हमें जितना हो सकेगा उतना हम आपकी हेल्प करेंगे। जैसे हो सकेगा वैसे क्लास अगर हो पाया, जैसा कि अभी दो चार दिन के बाद में हो सकता है कि हम मॉर्निंग में भी एक क्लास आपको दें, और अगर मॉर्निंग में क्लास होती है तो उसका समय आठ ए एम रहेगा, यानी कि सुबह आठ बजे हमारी क्लास होगी, बट हम कोशिश करेंगे। ठीक है, और वैसे जितनी भी हमने प्रीवियस क्लास करा दी है अगर उन्हें अच्छे से आप कर लेते हैं तो निश्चित रूप से आप पहले ही बार में फर्स्ट अटेम्प्ट में ट्रिपल सी एग्जाम को पास कर पाएंगे। दूसरा, आप इस कमेंट आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं कि आपको कौन सी चीज़ या कौन सा टॉपिक समझ में नहीं आता है। ठीक है, जैसे लिब्रे ऑफिस के बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं, या फिर आपने देखा होगा लिब्रे ऑफिस कैल्क में बहुत सारे फार्मूले आते हैं। तो अगर फार्मूले आपको नहीं पता है, हालांकि इस पर तो हमने बहुत सारे क्लास आपको दिए हैं, आप उन्हें पढ़ सकते हैं, या उनका लिंक हमारे टेलीग्राम पर भी आपको मिल जाएगा, जहां से वो फार्मूले की क्लास आप देख सकते हैं। या फिर अगर आपके समझ में नहीं आया है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, हम इस पर एक अलग से आपको क्लास प्रोवाइड कर दें ताकि जो भी इंपॉर्टेंट फार्मूले हैं वो आपको समझ में आ जाएं और आसानी से आप इनके जवाब कर पाएँ। ठीक है, तो इस प्रकार से आपको तैयारी करनी है। मुझे पूरा भरोसा है कि आप पहले ही बार में अपने एग्जाम को क्वालिफाई करेंगे। ठीक है, इसके अलावा अगर कोई भी सवाल है तो आप हमें व्हाट्सएप पर पूछ सकते हैं या फिर दस से साढ़े दस के बीच में कॉल कर सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलेंगे आपको नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद।